हेलो दोस्तों, मैं हूं सुमित और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि miui 14 FINALLY आज यहां पर इंडिया के अंदर लॉन्च हो चुका है और आज जो डेट है वो है भाई 27 फरवरी। कल 26 था, ग्लोबल में गया था, 27 को इंडिया के अंदर भी ये लॉन्च हो चुका है। सारे फीचर्स की हम बात करेंगे और पहले मैं बता दूं ये ऑफिशियल है, कोई भी यहाँ पर फेक वगैरह कोई न्यूज़ वगैरह नहीं, ऑफिशियल कंफर्म लॉन्च हो चुका है। अभी 25 मिनट पहले देख सकते हो ये Xiaomi India का ऑफिशियल यूट्यूब चैनल 25 मिनट पहले इनका यहाँ पर लाइव स्ट्रीम वगैरह हुआ था। तो भाई इन्होंने यहाँ पर सब कुछ बताया, तो जो भी कुछ इन्होंने बताया आज की इस वीडियो में हम यही बात करिए, कौन कौन से डिवाइस सपोर्ट करता है, किस किस डिवाइस सबसे पहले अपडेट मिलेगा, सब मिलेगा इसी चैनल पे। तो प्लीज़ यार अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, इस तरह की और वीडियोस देखने के लिए इस वीडियो को जो है लाइक करना ताकि मेरे मोटिवेशन में और भी इस तरह की वीडियो बना पाऊँ। अब देखो यहाँ पर आप देख सकते हो ये मैंने खोला हुआ एम आई स्टोर, आपके फ़ोन में भी एम आई स्टोर होगा, वरना गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना। यहाँ पर आपको सारे के सारे miui 14 का जो भी कुछ है वो आपको देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले फीचर्स की हम बात कर रहे हैं, बात करने से पहले सबसे मेन चीज़ जो वो मुद्दे की वो मैं आपको बता देता हूँ। ये भाई देखो एम आई यहाँ पर शेड्यूल है इनका, यानी कि किस डिवाइस से यहाँ पर जाएगा। तो ये क्वार्टर वन है, क्वार्टर टू और उसके बाद ये होगा आपका क्वार्टर थ्री। तो तीन क्वार्टर होते हैं, उसमें ये इस तरह के आपको अपडेट मिलेंगे। अब ये क्या होते हैं आपको भाई यहाँ पर गूगल कर लो, समझ में आ जाएगा क्वार्टर क्या होता है। जनवरी से अप्रैल तक होता है, ये मार्च तक होता है, उसके बाद ऐसे ऐसे करके तीन तीन चार चार महीने का गैप होता है, उसके बीच में अपडेट मिलते हैं। तो पहला जो यहाँ पर अपडेट का शेड्यूल है ये देख सकते हो, Xiaomi 12 Pro, Xiaomi 13 Pro, 13 Pro के साथ आया, 12 Pro को भी इंडिया में अपडेट मिल चुका है ऑलरेडी। फिर Redmi Note 12 Pro, Redmi Note 12 Pro plus 5G, ये दोनों डिवाइस को भी मिलेगा। Mi 11 Ultra, 11X Pro और यहाँ पर देख सकते हो 11T Pro, 11X है, 11 और Redmi का 11 Prime 5G भी है, Redmi K50 भी है। और ये देख सकते हो यहाँ पर लिखा हुआ Xiaomi 11 Lite 5G, तो ये वाले डिवाइस को भी अपडेट मिल चुका है। इस लिस्ट में तीन ऐसे डिवाइस हैं जिनको अपडेट मिल चुका है जो कि पहले ही बिना लॉन्च हुए। उसके बाद देख सकते हो Xiaomi 11i है, हाइपर चार्ज है, Note 10 है, Xiaomi Pad है, Xiaomi Pad 5 है और सॉरी Redmi Pad है, एक Xiaomi Pad है, ये आपको देखने मिल जाता है। और बाकी यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर Xiaomi 11 Pro है और यहाँ पर आप देखो भाई इनका पता नहीं कौन ही एडिटर था, Xiaomi 11 Pro Max लिख दिया भाई। Pro Max कब से आ गया भाई I don't know. ये Pro Max नहीं है, ये 11 Pro plus 5G वाला मॉडल है यहाँ पर, तो घबराना मत। यहाँ पर MI 10i है, MI 10 है, Redmi 9 Power भी है, 10S है, 10 5G और 10T 5G भी देखने को मिलता है। और यहाँ पर Redmi 12 5G भी है, Redmi 10 Prime 2020, 10 Prime, 10T, 10T Pro, Redmi 10 भी है, 11 है, 11S है, 11 Pro plus 5G भी और 11T plus यहाँ पर यहाँ 5G भी है। तो ये सारे डिवाइस देखने को मिल जाते हैं। अब यहाँ पर काफ़ी सारे लोग बोलेंगे जो भाई पोको के यूजर्स हैं उनका क्या, पोको के यूजर्स के लिए क्या लिस्ट है। तो देखो भाई पोको वाले भी एक दो दिन में लिस्ट दे देंगे, उसके लिए आप मेरे टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना, वहाँ पर मैं आपको बता दूंगा, वरना एक और वीडियो मैं आपको लेके ला दूंगा। जितने भी पोको के डिवाइस है, पोको एक्स थ्री से भाई एक्स थ्री चलो उसको मैं आपको बाद में बता दूंगा, ठीक है। तो ये लिस्ट थी, अगर आपका डिवाइस इसमें ना हो तो कोई दिक्कत नहीं, जैसे कि Redmi Note 9 series का नाम और निशान नहीं है तो उसके अभी कंफर्मेशन नहीं है कि अपडेट मिलेगा नहीं मिलेगा, मिलता है तो मैं उसके लिए एक अलग से वीडियो बना दूंगा। अब यहाँ पर हम फीचर्स की हम बात करते हैं कि क्या क्या के इन्होंने फीचर्स वगैरह दिए हैं। तो देख सकते हो यहाँ पर फास्ट एंड स्मूथर हर बार यही बोलते हैं, लाइटर लाइट वाला ये चीज़ है, ये देख सकते हो यहाँ पर होम स्क्रीन वगैरह, क्रिएटिविटी, आप बहुत सारी चीज़ें कर सकते हो, प्राइवेसी वगैरह देखिए, विजिट्स वगैरह, न्यू वॉलपेपर्स वगैरह, बाकी आप इनका लाइव स्ट्रीम देख सकते हो, बहुत सारी चीज़ें आपको पता चल जाएगी। आप सबसे पहले यहाँ पर देख सकते हो वही है भाई रोम वगैरह का ये दिया गया है, यानी कि रैम मैनेजमेंट वगैरह का, और आपके जो फ़ोन की स्टोरेज वगैरह को दिया गया है कि थोड़ा कम खाएगा और वो चीज़ें और कुछ नहीं है। वॉलपेपर्स वगैरह दिखाए गए कि आपको नए नए वॉलपेपर्स मिलेंगे miui 14 में। ऑलरेडी मैंने miui 14 का फर्स्ट लुक का वीडियो बना रखा, वो भी आप देख सकते हो। उसके बाद देख सकते हो यहाँ पर आपको होम स्क्रीन विजिट्स वगैरह देखने को मिलेंगे, जो इसका कि आप काफ़ी ज़्यादा वेट कर रहे थे, तो इस तरह के आपको विजिट्स फाइनली देखने को मिलने वाले। और देख सकते हो ये क्लॉक वगैरह का विजिट सेटिंग जो अभी आपको पूरी चेंज देखने को मिलेगी, वेदर के बारे में दिखाया गया था। और यहाँ पर देख सकते हो ये भाई यहाँ पर फोल्डर का जो कि देखने को मिल जाता है इन लार्ज फोल्डर, ये भी आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद देख सकते हो ये यहाँ पर ये आइकन, ये कुछ इस तरह के यहाँ पर आइकन वगैरह देखने को मिलेंगे, जो कि आपको सेट आइकन ये वाला प्रॉपर फीचर नहीं मिलेगा, बट जो भी है वो ठीक है। बाकी आपको प्राइवेसी वगैरह का कुछ देखने को मिलेगा, यहाँ पर प्रोटेक्टिव वाटरमार्क, ये फीचर miui 13 में ही देखने को मिल गए थे। और जैसे तो miui classic, यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें जैसे कि आप जैसे तो स्लाइड बार है, डुअल ऐप, भाई डुअल ऐप तो जमाने से चलते हुआ आ रहा है, पता नहीं ये miui 14 में फिर से क्यों दिखा दिया। ये वाला एक नया फीचर है टैक्स रिकग्नाइजेशन वाला, ये ऑलरेडी मैंने बनाया था। और उसके बाद देख सकते हो ये रिमूव ऑब्जेक्ट वाला, यानी कि आप किसी को भी रिमूव कर सकते हो। बाकी इसके अंदर कुछ भी इन्होंने नहीं बताया, तो जो भी मैंने आपको बता दिया वो आपको देख लो। miui 14 का इंडियन इंडिया में किसी भी डिवाइस में अपडेट आता है तो मैं ट्राई करूंगा जो जो मेरे डिवाइस है उनमें से किसी में अपडेट आ जाए तो उसकी मैं जरूर से वीडियो लाने के नहीं। अभी इंडिया में Xiaomi 12 Pro और Xiaomi 11 Lite 5G और एक और डिवाइस है, I don't know कौन सा है वो, उसमें अपडेट गया, बाकी किसी में भी अपडेट नहीं गया। बाकी Mi 11X, Mi 11X Pro या फिर Redmi Note 12 Pro Plus 5G, किसी भी डिवाइस अदर डिवाइस में अपडेट मिलता है तो मैं आपके लिए जरूर से वीडियो लाऊंगा। तो यही आपको समझाना था, I hope आप समझ गए होंगे। आपका डिवाइस भी इस लिस्ट में नाम होगा तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। बाकी और कुछ अपडेट वगैरह रोल आउट होता तो उसकी इन्फॉर्मेशन भी इसी चैनल पर मिल जाएगी। बाकी हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।